जय सीताराम दोस्तों, आज हम आक के पौधे के बारे में चर्चा करने वाले हैं और बहुत ही रोचक रोचक जानकारियाँ देने वाले हैं। दोस्तों, ध्यान से देखिए और समझिए, पूरा वीडियो देखिए तो आपको इसके लाभ भी पता चलेंगे और बहुत सारे उपयोग भी पता चलेंगे। आइए जानते हैं आक के बारे में। दोस्तों, यह संस्कृत में अर्क, तूल फल, क्षीरपर्ण और अस्फोट के नाम से जाना जाता है। इसी को हम हिंदी में देखेंगे तो अकवन बोलते हैं, आक बोलते हैं और मदार बोलते हैं। ये तीन नाम से जाना जाता है और भी अपने अपने एरिया में अलग अलग नामों से जाना जाता है। जिन दोस्तों को जिस एरिया में हो तो एरिया और अपना जिस एरिया में जो नाम बोला जाता है, कृपया लिखकर कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएँ। आइए हम इसके बारे में कुछ जानकारियाँ आप तक शेयर करने वाले हैं। जैसे आक का पौधा शुष्क, ऊसर और ऊँची भूमि में प्रायः होता है। यह सर्वत्र देखने को मिल जाता है और इसके विषय में साधारण समाज में यह भ्रांति फैली हुई है कि यह विषैला होता है, परंतु हम जब आयुर्वेद के दृष्टिकोण से देखते हैं तो इसको हम उपविष के नाम से जानते हैं और उपविषों के नाम से ही इसका जो है तो वर्णन मिलता है। इसमें इसके अधिक मात्रा सेवन करने से उल्टी दस्त होकर मनुष्य यमराज के घर पहुँच जाता है या सकता है, तो इसका अधिक सेवन नहीं किया जाता। इसको विशेष पद्धति से हम शुद्ध करके और या फिर विशेष औषधियों के साथ मिला के सेवन कर सकते हैं उचित मात्रा में। जिन दोस्तों को इसके बारे में जानकारी ना हो तो कृपया वह इससे दूर रहें। यह <clears throat> दो प्रकार का होता है दोस्तों, एक सफ़ेद फूल वाला होता है, एक रक्तार्थ होता है। तीन प्रकार के होते हैं। जो रक्तार्थ होता है तो उसके फूल श्वेत रंग के, छोटे कांटीनुमा और भीतर लाल और बैंगनी रंग की चित्ती वाले होते हैं। श्वेतार्क जो होते हैं इसका फूल लाल और जो है तो लाल जो होता है, पुष्प बड़ा होता है और हल्की पीली आभा लिए हुए सफ़ेद कनेर फूल जैसे होता है। यह केसर की भी बिल्कुल सफ़ेद होती है। इसकी जो भीतर की रहती है कि सफ़ेद, वो भी सफ़ेद रहती है। मतलब पूरा फूल ही सफ़ेद रहता है। और राजार्क जो होता है, इसके पौधे में एक शाखा होती है जिस पर हम केवल चार पत्ते होते हैं और फूल चांदी जैसा रंग श्वेत होता है। यह दुर्लभ प्रजाति है, यह जल्दी देखने को नहीं मिलती है। इसके रासायनिक संगठन के बारे में बात करें तो आर्क के आक के सर्वांग में प्रायः एक प्रकार का कड़ुआ और चरपरा पीला राल जैसा पदार्थ पाया जाता है और यही इसका प्रभावी अंश है। जड़ की छाल में मडारा मदार एल्बन और मन भंडार एल्प्यूबिल नामक दो वस्तुएँ पाई जाती हैं। और इसके गुण धर्म की हम अगर बात करते हैं दोस्तों तो दोनों प्रकार के आर्क दस्तावर हैं। बात जन और कुष्ठ, कंडू, विष, वर्ण, प्लीहा, गुल्म, बवासीर, कफ जन, उदर रोगों और मल कृमि को नष्ट करने वाले हैं। सफ़ेद आक का फूल वीरवर्धक, हल्का, दीपन, पाचन, आरुचि, मुख से पानी आना, लाल सा वृद्ध बवासीर जो होती है, खांसी, श्वास का नाशक होता है। लाल अर्क का फूल मधुर एवं कुछ कड़ुआ, ग्राही, कुष्ठ, कृमि, कफ, बवासीर, विष, रक्तपित्त, गुल्म और सूजन को नष्ट करने वाला होता है। आक का दूध कड़वा, गर्म, चिकना, खारा, हल्का, कोढ़ एवं गुल्म तथा उदर रोग नाशक है। विरेचन कराने में यह अति उत्तम माना जाता है दोस्तों। यह हृदय तो उत्तेजक है, रक्त शोधक है और शोथ हर है, इससे सूजन भी जाती है। और अगर पत्र के, पत्ते के बारे में बात करें तो ये उल्टी करने, कराने वाला होता है, विरेचन कराने वाला होता है, भ्रम कारक होता है, भ्रम पैदा करने वाला होता है और श्वास कास में बहुत अच्छा इसका उपयोग है। कर्णशूल में भी जैसे कर्णशूल है उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। कहीं सूजन आ गई है उसमें भी बड़ा अच्छा काम करता है। उरु स्तंभ जो बात होता है उसमें बड़ा अच्छा काम करता है और कुष्ठ में बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, अब एक हम प्रयोग कई बार से अपनाते जा रहे हैं और ये हमने बाबा रामदेव की पुस्तक से लिया था योग, जिनके झाई हो जाती हैं और जैसे चेहरे में बहुत धब्बा हो जाता है, झाई हो जाती हैं, किसी भी मेडिसिन से नहीं जाती हैं, उसके लिए क्या करना है, हल्दी के तीन ग्राम चूर्ण को आक के दूध के साथ पाँच सात बूंद डालना है, ज़्यादा नहीं डालना, और गुलाब जल में घोट कर आँखों को बचा कर, आँखों में नहीं जाना चाहिए, आँख अगर जाएगा तो अंधी हो जाएंगी और उसकी रोशनी चली जाएगी, इसलिए आँखों में नहीं जाना चाहिए। सावधानी पूर्वक और इसको झाइयों में लगाना चाहिए। कोमल प्रकृति वालों को आक के दूध की जगह आक का रस का प्रयोग करना चाहिए। जिनकी चमड़ी बहुत मुलायम है और सुकुमार है, उनको आक के पत्ते का रस का उपयोग करना है। दोस्तों, वीडियो लंबा हो रहा है, फिर हम इसी के और जानकारी में आपके सामने एक वीडियो प्रस्तुत करेंगे। कृपया कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कुछ ना कुछ लिखें जिससे हमारा प्रोत्साहन बढ़े। नए लोग हों तो सब्सक्राइब कर लें और शेयर ज़रूर करें जिससे अन्य लोग भी इसके बारे में जान सकें। धन्यवाद दोस्तों।